स्विमिंग पूल में नहाने का मजा ही आ गया। नहाते नहाते तो मेरे को सुसु आने लगी। अब क्या करूं, वॉशरूम भी दूर है, अब कौन जाए इतनी दूर सुसु करने। अरे छोड़ो, यही स्विमिंग पूल में कर लेता हूँ, किसी को क्या पता लगेगा। <laughs> और गोविंद स्विमिंग पूल में ही सुसु करने लग जाता है। प्रेशर के बाद हल्का होने में जो मजा आता है वो और किसी चीज में मजा आता ही नहीं है। कि तभी गोविंद की नींद खुल जाती है और वो देखता है उसने बिस्तर पर ही सुसु कर ली थी और वो अपने बगल में देखता है तो उसकी पत्नी सुधा वहां पर नहीं थी। ओह शिट, आज ये फिर क्या हो गया? मेरी नींद में सुसु और पॉटी करने की आदत कब खत्म होगी? मैं तो परेशान हो गया हूँ। वो तो शुक्र है सुधा जल्दी उठ के काम में लग गई, नहीं तो उसके सामने मेरी इज्जत का फलूदा हो जाता। कल ही तो शादी हुई है हमारी, अगर उसे पता लगता कि उसका पति ऐसे बिस्तर पर सुसु करता है तो वो मेरे बारे में क्या सोचती। गोविंद जल्दी से उठता है और बेडशीट चेंज कर देता है और जल्दी जाकर नहाकर आ जाता है कि तभी सुधा कमरे में आती है। सुधा देखती है कि किसी ने बेडशीट चेंज कर दी थी। गोविंद जी, ये बेडशीट किसने बदल दी? मैं तो सोच रही थी कि नाश्ता तैयार कर देती हूँ, तब तक आप उठ जाओगे तो मैं आके बेडशीट चेंज कर दूंगी। ये सुनकर गोविंद काफी ज्यादा हड़बड़ा जाता है कि सुधा को शक ना हो जाए। अरे अच्छा थोड़ा लगता है मेरी बीबी ही सारा घर का काम करे। अरे भाई, हम कब काम आएंगे? वो बेडशीट मैंने ही चेंज कर दी थी कि तुम्हारा थोड़ा काम कम हो जाए। ओह हाय गोविंद जी, आप कितने अच्छे हो। आज इस घर में मेरा पहला दिन है और आप ही मुझे कितना सपोर्ट कर रहे हो। ओह my sweet heart, ये तो मेरा फर्ज था, कुछ स्पेशल थोड़ा किया है मैंने। इतना बोलकर गोविंद अपने ऑफिस जाने की तैयारी करने लगता है और ऑफिस जाने के लिए तैयार हो जाता है और सुधा भी नाश्ता बनाने में अपनी सास की मदद करने चली जाती है। दोस्तों, आप ये सोच रहे होंगे कि इतना बड़ा और वो भी शादीशुदा आदमी बिस्तर में सूसू करता है। जी हाँ, गोविंद को ये बीमारी कैसे लगी हमें ये जानने के लिए गोविंद के बचपन में जाना होगा। ये है हमारा गोविंद, छोटा गोविंद जो सो रहा है। जब वो सात साल का था, गोविंद नींद में था और भूत के सपने देख रहा था। तभी उसकी नींद खुल जाती है। हे भगवान, आज तो मैं बच गया, नहीं तो वो भूत आज मुझे खा ही जाता। डर के मारे तो मेरा सुसु आने लग गई है। अब क्या करूं, डर भी लग रहा है। ऐसा ना हो कि मैं सुसु करने जाऊं और वो भूत मुझे पकड़ कर खा जाए। नहीं गोविंद, अभी तो मैं बच्चा हूँ और मेरी अभी तो शादी भी नहीं हुई है, मुझे नहीं मरना इतना जल्दी। इससे तो अच्छा होगा कि मैं यहीं बिस्तर में ही सुसु कर लेता हूँ। सुसु के लिए भला कौन आदमी जाकर रिस्क ले।
मजा आ गया, हल्का होने में जो मजा है वो और कहीं भी नहीं। इतना बोलकर गोविंद सो जाता है। अब ये उसका डेली का काम था। पहले तो बात सूसू तक ही सीमित थी, पर जैसे जैसे वो बड़ा होने लगा धीरे धीरे उसने अब पॉटी करना भी शुरू कर दिया था। ऐसे ही एक दिन फिर गोविंद बिस्तर पर ही सूसू और पॉटी कर देता है और सुबह उठता है। यार आज फिर बिस्तर खराब कर दिया मैंने, आज फिर डांट पड़ेगी। चलो कोई बात नहीं, अब तो आदत सी हो गई है। तभी वहां पर उसकी माँ आती है और वो आज फिर खराब बिस्तर देखकर काफी ज्यादा भड़क जाती है। अरे नालायक, इतना बड़ा हो गया है, अभी तक अक्कल नहीं आई। पता नहीं कहां से ये बीमारी तुझे लग गई है जो पीछा ही नहीं छोड़ रही है। शहर के अच्छे से अच्छे डॉक्टर को भी दिखाया पर तू ठीक ही नहीं होता है। पर माँ मैं क्या करूं, अब मैं जानबूझ के तो नहीं करता ना, अपने आप ही हो जाता है। मुझे तो सुबह उठ के पता लगता है। हे भगवान, मैं क्या करूं उसका। चल कोई बात नहीं, अब तैयार हो जा, जा हमें लड़की देखने जाना है। गोविंद और सुधा दोनों तैयार होके लड़की देखने चले जाते हैं और कुछ ही समय में वो रेखा के घर पहुंच जाते हैं, जहां रेखा और उसका पति उनका स्वागत करते हैं। शारदा और गोविंद को लड़की बहुत ज्यादा पसंद आती है और गोविंद का रिश्ता सुधा के साथ पक्का हो जाता है और कुछ समय बाद दोनों की शादी हो जाती है। अब बारी थी गोविंद और सुधा की सुहाग रात की। गोविंद के चेहरे पर डर साथ साथ एक्साइटमेंट भी था और इसी एक्साइटमेंट के चलते बेचारा पूरी रात सोया ही नहीं, बस सोने का नाटक करता रहा। पर वो बेचारा क्या करता, नींद तो आनी ही थी और जैसे ही वो सोया तो उसकी अतरंगी सपनों की वजह से उसने बिस्तर पर ही सूसू कर दिया। पर वो तो शुक्र है तब तक सुधा उठ चुकी थी और बिस्तर पर नहीं थी। अब आगे की कहानी। बेटा गोविंद, आज तो बच गया, पर हमेशा नहीं बच पाएगा। तुझे कुछ करना ही होगा, नहीं तो तेरा भांडा फूट जाएगा। गोविंद ऑफिस पहुंच जाता है और पूरा दिन बस यही सोचता रहता है कि ऐसा क्या किया जाए जिससे सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। कि तभी उसके फोन में उसको हगीज की एड दिखाई देती है, जिसे देखकर उसकी आंखों में चमक आ जाती है। ये सही है, मैं रात को ये हगीज पहन के सो जाऊंगा और सुबह फेंक दूंगा, इससे चैन की मैं नींद भी सो पाऊंगा। गोविंद शाम को घर जाते वक्त बाजार से हगीज लेके जाता है और घर आ जाता है। आज उसके चेहरे पर अलग ही खुशी थी और वो हगीज के बारे में अपनी माँ को भी बताता है। माँ, मेरी समस्या का हल मिल चुका है, ये देखो मैं हगीज लेके आया हूँ। अब मैं ये पहन के सोया करूंगा और मैं इसे सुबह उठते ही फेंक दिया करूंगा। तौबा तौबा, ये कैसे दिन देखने पड़ रहे हैं। इतना बड़ा बेटा अब हगीज पहनेगा, पर बिस्तर पर सुसु पॉटी करने से तो अच्छा ही है बेटा। पर बेटा कहीं बहू ने देख लिया तो बहुत ज्यादा गड़बड़ हो जाएगी, तुझे ये संभल कर कहीं पर छुपा कर रखना होगा।
हाँ माँ, मैं हगीज छुपा कर ही रखूंगा, तुम चिंता मत करो। अब गोविंद रोज हगीज पहन के सोने लगा और रात को उसमें सूसू पॉटी कर देता और सुबह उस हगीज को डस्टबिन में फेंक देता। पर बदबू की वजह से सुधा को थोड़ा थोड़ा शक होने लगा। गोविंद जी, आपको नहीं लगता हमारे कमरे में कुछ समय से कितनी गंदी बदबू आने लगी है, जैसे कोई पॉटी कर देता हो? ये सुनकर गोविंद काफी ज्यादा डर जाता है। क्या कहा? क्या कहा? बदबू? कैसी बदबू? कोई बदबू नहीं है, मुझे तो कोई बदबू नहीं आ रही, लगता है तुम्हारी नाक में ही दिक्कत है। नहीं नहीं गोविंद जी, बदबू तो आ रही है, पर अगर आप बोल रहे हैं कि नहीं आ रही है तो हो सकता है मुझे ही वहम हो रहा हो। अगले दिन सुधा साफ सफाई में लग जाती है और वो ठान लेती है, आज तो पता लगा के ही रहूंगी कि ये बदबू आती कहाँ से है। पूरे कमरे में अच्छे से सफाई करती हूँ, तभी पता लगेगा। सबसे पहले वो अलमारी की सफाई करने लगती है। जैसे ही वो सारा सामान निकालती है तभी पीछे रखा हगीज का पैकेट देखती है। ये हगीज, ये हगीज कहाँ से आया हमारे कमरे में? यहाँ तो कोई बच्चा भी नहीं है। हाँ चलो कोई बात नहीं, क्या पता गोविंद जी के कोई रिश्तेदार यहाँ पर भूल गए हो। सुधा कमरे की सफाई करने लगती है, पर उसे अभी तक पता नहीं लगता कि बदबू आती कहाँ से है। पर वो जैसे ही कूड़ा फेंकने डस्टबिन के पास जाती है तो वहां पर उसे बहुत तेज बदबू आती है। वो कूड़ेदान को लात मारकर गिरा देती है तो उसमें कूड़े के नीचे गोविंद की पॉटी से सना हगीज देखती है। हे भगवान, ये हगीज तो इस्तेमाल किया हुआ है, पर ये किसने इस्तेमाल किया होगा? मुझे पता लगाना ही होगा। सुधा अपनी सास और अपने पति पर नजर रखने लगती है और एक दिन वो गोविंद को हगीज फेंकते हुए देख लेती है। गोविंद जी, आप इस्तेमाल करते हो हगीज? आपको शर्म नहीं आती? इतने बड़े होकर हगीज पहनते हो। मैं अभी माँ जी को बताती हूँ आपकी इन हरकतों के बारे में। सुधा शारदा के पास जाती है और गोविंद भी सुधा के पीछे पीछे चल देता है और दोनों शारदा के कमरे में आ जाते हैं। सुधा अपनी सास को सब कुछ बताती है, पर शारदा तो पहले से ही सब कुछ जानती थी। सुधा बेटी, मुझे सब कुछ पता है, मुझे माफ कर दे बेटी, जो हमने तुझसे ये बात छुपाई। ये बात हमें तुझे पहले ही बता देनी चाहिए थी कि गोविंद को सोते सोते बिस्तर में सुसु और पोटी करने की बीमारी है। क्या? क्या कहा माँ? बीमारी है? तो आपने इलाज क्यों नहीं करवाया इनका? सुधा, शहर का कोई ऐसा डॉक्टर नहीं है जिससे मैंने अभी तक अपना इलाज नहीं करवाया हो, पर इस बीमारी से मुझे राहत ही नहीं मिलती है।
तो आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताई ये बात? सुधा, जब मैंने तुम्हें पहली बार देखा तो मुझे तुमसे प्यार हो गया था और मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता था, इसलिए मैं चाह कर भी तुम्हें कुछ भी नहीं बता पाया। इतना बोलकर गोविंद की आंखों में आंसू आ जाते हैं और ये देखकर सुधा गोविंद को गले लगा लेती है। गोविंद जी, आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, मुझे आपकी बीमारी से कोई परेशानी नहीं है और वैसे भी सब में कोई ना कोई कमी तो होती ही है, कोई भी परफेक्ट नहीं होता। पर हाँ, आगे से हगीज घर से बाहर फेंकना, घर में नहीं। मैं कुछ भी बर्दाश्त कर सकती हूँ पर आपकी पॉटी की बदबू नहीं। छी, कितनी गंदी बदबू आती है, छी। और तीनों हंसने लगते हैं। अब सुधा को सब कुछ पता लग गया था तो तीनों खुशी खुशी रहने लगते हैं और सुधा का साथ पाकर गोविंद की बीमारी भी धीरे धीरे कम होने लगती है और कुछ ही समय में वो हमेशा के लिए ठीक हो जाता है। हेलो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानी। आपको हमारी कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करके और अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर से शेयर कीजिएगा और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Thank you, bye bye.